Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एडुकेटर। कैसे हैं आप सब लोग? I hope everybody is doing well. अरे क्या हो गया, इतने टेंशन में क्यों हो आप लोग को? इतनी स्ट्रेस, इतना टेंशन क्यों हो रहा है? एग्जाम्स आ रहे हैं। When Anisha ma'am is here then there is no fear. आज का जो हमारा टॉपिक है इसी पे ऊपर है, exam day morning routine and tips for students, कि एग्जाम आने वाले हैं, कैसे प्रिपेयर करना है, एंड फाइनली जिस दिन आपका एग्जाम है उस दिन मॉर्निंग से लेके आपकी क्या रूटीन होनी चाहिए और डे एंड किस तरीके से आपका होना चाहिए एग्ज़ाम कंप्लीट होने तक, वो आज मैं आपको पूरा बताने वाली हूँ। एंड क्या आपके डूज एंड डोंट्स हैं, यानी कि जो स्टूडेंट्स के लिए मेरे पास टिप्स हैं, कुछ नुस्खे हैं जिनको फॉलो करके कुछ चीज़ें आपको करनी है और कुछ चीज़ें आपको नहीं करनी on the day of exam and few days before your exams. तो कुछ चीज़ें आपको अवॉइड करनी है, कुछ चीज़ें आपको नेसेसरीली करनी ही हैं, जिससे आपको स्ट्रेस भी नहीं होगा, एग्जाम भी अच्छा जाएगा और हेल्थ पे भी कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा आपका। ओके, सो क्या exam day morning routine है वो अभी हम देखते हैं। तो इसको मैंने कुछ स्टेप्स में डिवाइड कर लिया है। तो जो आपका फर्स्ट स्टेप है वो है ईट हेल्दी ब्रेकफास्ट। ओके बाबा, जब एग्जाम का दिन आता है तो सुबह हम कैसे उठते हैं? जल्दी जल्दी करके उठते हैं। जल्दी उठो भाई, जो मिल रहा है खाया पिया, नहीं खाया भग गए एग्जाम का। कुछ लोग तो I guess बिना नहाए भी निकल जाते हैं। यस, करते हो क्या? मत करना ऐसा भाई, भग जाएंगे एग्जाम के इन्विजिलेटर सब, स्मेल आएगी आप में से। ओके, सो फर्स्ट है टॉपिक, जो फर्स्ट स्टेप है आपका वो है ईट हेल्दी ब्रेकफास्ट। भाई अगर आपको सुकून से और बहुत आराम से बैठ के अपना ब्रेकफास्ट खाना है एग्जाम डे वाले दिन, जिस दिन आपका एग्जाम है उस दिन, तो आपको उसके लिए सबसे पहले जल्दी उठना पड़ेगा। ये नहीं कि नौ बजे एग्जाम स्टार्ट है और पौने नौ बजे आप घर से निकल रहे हो। नो बेटा, this won't work at all. अगर हम ये अज्यूम करके चलते हैं कि नौ बजे आपका एग्जाम स्टार्ट है तो आपको एटलीस्ट सिक्स ओ क्लॉक उठना है, यानी three hours before your exam आपको उठना है। और ये तब होगा जब आप रात में जल्दी सोएंगे। यस, तो सिक्स ओ क्लॉक आपको उठना है, आपको थोड़ा सा फ्रेशन अप होना है, थोड़ा सा ब्रीथ करना है, drink lots and lots of water, you know, take good oxygen in yourself, pump your lungs with oxygen. ऐसा नहीं कि बस सो रहे हैं, नींद में से उठते से मोबाइल चला रहे हैं, लैपटॉप चला रहे हैं, नहीं बेटा, get up, freshen yourself, take good breathings, take good amount of oxygen in yourself, take good bath अच्छे से, and then take eat eat healthy breakfast. कुछ लोग ब्रेकफास्ट स्किप कर देते हैं, उन्हें लगता है कि भाई एग्जाम में लेट हो रहे हैं, चले जाएं। तो I will tell you one thing कि एम्प्टी स्टमक वोंट वर्क। खाली पेट अगर आप कुछ काम करने जाओगे तो आपका दिमाग नहीं चलेगा। सो इट्स वेरी एसेंशियली, बहुत एसेंशियली बहुत ज़रूरी है कि जिस दिन आपका एग्ज़ाम है उस दिन आप एक हेल्दी ब्रेकफास्ट लें, अपना नाश्ता मत स्किप करिए। वो है ना कि eat your breakfast like a king, eat your lunch like a normal person and eat your dinner like a beggar. तो वो ये बोल रहे हैं कि भाई अगर आप लब अपना ब्रेकफास्ट ले रहे हो तो किंग, एक राजा की तरह खाओ, शाही पेट भर के खाओ, क्योंकि पूरा दिन वो आपका डाइजेस्ट होने में भी ईजी रहेगा। You can't think on an empty stomach. खाली पेट आप एग्जाम देने जाओगे, आप सोचोगे मैं अपनी थिंकिंग स्किल्स को यूज़ करूँ, आंसर फ्रेम करूँ, कुछ लिखूँ, सो दैट वोंट वर्क, क्योंकि आपको हंगर पैंग्स होंगे, आपको पेट में चूहे कूदेंगे, भूख लगेगी, जिस वजह से डिस्ट्रैक्ट होगे और दिमाग भी नहीं चलेगा। Consume food items which are high in carbs but low in sugar. अगर आप ब्रेकफास्ट ले भी रहे हो तो मेक श्योर करिए कि जो आप फूड आइटम्स खा रहे हो अपने ब्रेकफास्ट में वो high on, high in carbs रहे, यानी कार्बोहाइड्रेट्स का जो लेवल है उसमें ज़्यादा रहे और शुगर का लेवल कम रहे। अब कौन से ऐसे फूड आइटम्स हैं जो which are high in carbs and low in sugar? तो मिल्क हो सकता है, बीन्स हो सकते हैं, कौन से बीन्स? किडनी बीन्स हो गए, चिक पीस हो गए। You can also take banana, you can also take 2 या 3 गुड एप्पल्स। मैं तो कह रही हूँ 2-3 एप्पल भी खा लोगे तो चल जाएगा। टेक किनोवा, अच्छे से वेजीज वाला किनोवा। किनोवा जिनको नहीं पता, ड्राइड दलिया पुलाव जैसा होता है, फुल ऑफ वेजिटेबल्स वो होता है। तो eat these things in good amount, milk लो अच्छे से, you can take dry fruits, all these things. तो इस तरीके से आप एक हेल्दी ब्रेकफास्ट खा सकते हो। So do not miss your breakfast on the day of your exam. तो दिन की शुरुआत एक अच्छे भरपेट खाने से होनी चाहिए, तब जाके आपका दिन और एग्जाम दोनों ही अच्छे जाएँगे। नेक्स्ट स्टेप क्या है आपका? Get to the examination venue early. अब भाई घर से आपने नाश्ता खा लिया, अब कहाँ जाना है? एग्जामिनेशन वेन्यू तक, यानी आपका एग्जाम में जो भी जहाँ भी आपका एग्जामिनेशन हॉल है, स्कूल या अगर कोई सेंटर मिला है, तो अगर आप वेन्यू तक जा रहे हैं तो वहाँ अर्ली यानी जल्दी पहुँचो। अब जल्दी से मतलब ये नहीं कि 9 बजे एग्जाम स्टार्ट हो रहा है तो आप सुबह 5 बजे जाके बैठ गए हो एग्जामिनेशन हॉल के, नहीं, at least half an hour पहले। वेकअप अर्ली। ओके, तो अगर आपको एग्जामिनेशन हॉल टाइम से पहुँचना है तो उसके लिए you have to wake up early. जब जल्दी उठोगे, टाइम से ब्रेकफास्ट खाओगे, घर से टाइम से निकलोगे, तब जाके तो एग्जामिनेशन वेन्यू तक हाफ एन आवर जल्दी पहुंचोगे। अगर आप बोलोगे अरे भैया मैं तो नाइन ओ क्लॉक एग्जाम स्टार्ट है, पौने नौ बजे पंद्रह मिनट पहले घर से निकल रही हूँ, 9 बजे डॉट एग्जाम स्टार्ट और 9 बजे मैं पहुंचूँ, सो दिस वोंट वर्क। क्यों? क्योंकि हाफ एन आवर जल्दी पहुँचने से क्या-क्या फ़ायदे हैं। You will get a chance to adapt to the environment. जो इन्वायरमेंट है एग्जामिनेशन हॉल का, कि कभी-कभी क्या होता है जब हम एग्जाम देने पहुँचते हैं तो हमें पता चलता है कि थर्ड फ्लोर पे क्लास है, वहाँ आपका एग्जाम है, तो आप ऑलरेडी लेट हो, भगते भगते तीन फ्लोर क्लाइंब करके जा रहे हो, गर्मी का टाइम है, पैंटिंग या पैंटिंग हाफ रहे हो आप, और फिर पहुँच रहे हो एग्जाम में दस पाँच मिनट लेट। तो एग्जाम में जो क्वेश्चन पेपर दस पाँच मिनट का जो आपको रीडिंग टाइम मिलता है वो भी मिस हो जाता है लेट पहुँचने की वजह से। और यही अगर आप आधे घंटे पहले पहुंचोगे तो आराम से वॉक करते हुए जाओगे। भाई थर्ड फ्लोर पे एग्जाम है आपका अगर बोला गया है, आराम से वॉक करके जाओगे, बैठोगे, पानी वानी पियोगे, आसपास देखोगे कौन है, टीचर कौन है जो आपको इन्विजिलेट करने वाले हैं। उसके बाद आराम से बैग बाहर रखोगे। हमको इंस्ट्रक्शंस दिए जाते हैं कि अपने बैग्स जो हैं क्लासरूम के बाहर रखिए, बाहर रखोगे, आराम से क्वेश्चन पेपर मिलेगा, क्वेश्चन पेपर रीड करोगे, तो ये आप अपने कंफर्ट जोन में हो। You are not panting and you are not panicking, घबरा नहीं रहे हो, घबराहट में नहीं कर रहे हो। भाई शुरुआत ही आराम से होगी तो पेपर्स बहुत स्मूथली जाएगा। ओके, और ये चीज़ मैंने आपको भी बताई दी थी कि हाफ एन आवर पहले पहुंचना, एटलीस्ट हाफ एन आवर, अगर नौ बजे एग्जाम स्टार्ट है तो eight thirty you should touch your school, ताकि उन हाफ एन आवर में आप जाओ। हो सकता है कभी आ, कुछ अपने फ्रेंड से आ, कोई फ्रेंड को डाउट है तो आप उसको क्लियर कर सकते हो फाइव मिनट्स में। कुछ खाना है तो आप खा सकते हो, भाई कुछ चाय पीनी है या थोड़ी सी कॉफ़ी पीनी है, anything. Can face contingencies if any. Contingencies का मतलब होता है इमरजेंसी। अगर आप आधे घंटे पहले घर से निकले हो तो अगर कोई कंटिजेंसी, कोई इमरजेंसी या कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वो भी आप बहुत कामली फेस कर सकते हो, यानी उसका सामना कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल, आप घर से हाफ एन आवर पहले निकले हो, दस मिनट तक आपने ट्रैवल किया और बीच में पेट्रोल ख़त्म हो गया आपकी गाड़ी का, या जिस वैन से आप या जिस बस से जा रहे हो उसका पेट्रोल ख़त्म हो गया, भाई अब उसको और दस मिनट तो लगेंगे भाई जब तक पेट्रोल पंप तक आपका व्हीकल पहुंचे, एनी how petrol डले, गाड़ी स्टार्ट हो और फिर आप पहुंचो, तो कम से कम आप लेट तो नहीं होगे, ऑन टाइम नौ बजे तक तो एनी how पहुंच ही जाओगे। यही अगर पौने नौ बजे निकलोगे तो आप ऐसे तो साढ़े नौ पहुंचोगे एग्जाम में, कितना लेट हो जाओगे। कभी कभी चोट लग जाती है, कभी कभी आप वैन से जा रहे हो, चार पांच बच्चे एक वैन में जा रहे हैं, एक बच्चा लेट आ रहा है, पाँच मिनट लेट हो गया, तो एटलीस्ट आप उसका वेट कर सकते हो सुकून से बैठ के, क्योंकि आपको पता है अभी टाइम बहुत बचा है। तो कोई भी इमरजेंसी, कोई भी कंटिजेंसी को आप फेस कर सकते हो एग्जाम के दिन, अगर आप टाइम पे घर से निकले और वेन्यू पे पहुंचे हो टाइम पे आधे घंटे पहले। डोंट पैनिक, कभी भी पैनिक मत हो, यानी घबराओ मत। बाय चांस अगर आप लेट भी हो गए हो तो घबराओ मत। It is just an exam, life and death situation नहीं है कि आप अपनी हेल्थ को स्टेक पे डाल दो, राइट। लेकिन कोशिश यही करो कि आप घर से अपने प्रिकॉशंस लेके निकलो, टाइमली घर से निकलो, ताकि इस पैनिक वाली सिचुएशन तक आप पहुंचो ही नहीं, राइट। नेक्स्ट क्या करना है एग्जाम के दिन भाई?
Don't think about what you don't know. मत सोचो उस बारे में जो चीजें आपको नहीं पता है, विच यू डोंट नो। अब क्या होता है, हमने पूरा पढ़ लिया, पूरा सिलेबस पढ़ लिया, अब सुबह उठे, अब टेंशन स्टार्ट हो रही है, यार मैंने ये तो पढ़ा ही नहीं, मेरा चैप्टर छूट गया, अरे मैंने आंसर मिस कर दिया, अरे ये डायग्राम तो मुझे आ ही नहीं रहा। भैया आप उस बारे में अब सोचो मत जो आपको नहीं आ रहा है। हाँ, ब्रश अप कर सकते हो, थोड़ा बहुत देख सकते हो, लेकिन डीपली उस टॉपिक को पढ़ना, समझना, उसमें डीपली जाना आपके लिए बहुत हार्मफुल हो सकता है। क्यों? क्योंकि आखिरी के 10-5 मिनट बचे एग्जाम में और आप कम्प्लीटली किसी नए टॉपिक को या कम्प्लीटली किसी नई चीज़ को आप टच कर रहे हो और पढ़ने की कोशिश कर रहे हो, तो आप अपना पुराना भी भूल जाओगे, क्योंकि आपके माइंड में टेंशन चल रही है, पैनिक हो रही हो, घबराहट हो रही है कि मैंने तो ये छोड़ दिया। भूल जाओ जो नहीं आता, जो पढ़ा है उसको स्ट्रॉन्ग रखो, उसको अपने माइंड में रिवाइज करने की कोशिश करो। नो योर टेक्निक। हर बच्चा एक टेक्निक यूज करता है while writing the exam. For example अगर इंग्लिश का एग्जाम हम ले लें तो उसमें 3 सेक्शंस होते हैं। फर्स्ट होता है राइटिंग सेक्शन, जिसमें कॉम्प्रिहेंशन आता है, लेटर आता है, स्पीच या रिपोर्ट लिखने के लिए आती है। सेकंड सेक्शन जो होता है आपका ग्रामर का सेक्शन होता है, और थर्ड सेक्शन आपका लिटरेचर का होता है। हर बच्चे की अपनी एक टेक्निक होती है कि टोटल 2 घंटे का या 3 घंटे का पेपर है, तो बच्चे उन 3 आवर्स को या 2 आवर्स को डिवाइड कर देते हैं कि पहले मैं राइटिंग सेक्शन निपटा दूंगा, फिर मैं लिटरेचर निपटा निपटा दूंगा और बाद में मैं जो सेक्शन भी है एंड में ग्रामर का वो कंप्लीट करूंगा। तो ऐसे मेरे को मतलब क्या होगा कि स्टार्टिंग में कॉम्प्रिहेंशन पढ़ने का टाइम भी मिलेगा सुकून से, और लास्ट में ग्रामर फटाफट रीड करते जाऊंगा, fill in the blanks and fill करते जाऊंगा। तो हर बच्चे की एक अपनी टेक्निक है। किसी की ये टेक्निक होती है कि पहले भाई लिटरेचर सेक्शन कर लेंगे, फिर बाद में हम ग्रामर करेंगे और सबसे लास्ट में कॉम्प्रिहेंशन वाला रीडिंग सेक्शन। तो सबकी अपनी टेक्निक है, तो अपनी टेक्निक को अपने माइंड में रखो कि मुझे कैसे करना है। Use your mad essay writing skills. भैया हम मैड बिल्कुल पागलों वाली जो निबंध लिखने वाली जो हमारी स्किल्स हैं, एग्जाम में क्वेश्चन आया नहीं आ रहा, चलो जो भी आता है इससे रिलेटेड लिख दो, कुछ भी लिख दो, चाहे टीचर पागल हो जाए, टीचर अपना पेन तोड़ के अपने सर में डाल दे गुस्से में आके कि इस बच्चे ने आकर लिखा क्या है, लेकिन स्टिल ये जो आपकी मैड ऐसे राइटिंग स्किल्स है उसको मत भूलो। कोई चीज़ अगर नहीं आ रही एग्जाम में तो भाई घबराओ मत, उससे रिलेटेड आपने पूरा सिलेबस पढ़ा है, कुछ ना कुछ तो उससे रिलेटेड आपको आता ही होगा। या जनरल नॉलेज भी बहुत बड़ी चीज़ होती है कि आपको जनरली उस टॉपिक के बारे में हो सकता है थोड़ी इन्फॉर्मेशन हो, तो आप उसके बारे में डीपली सोचो और लिखना स्टार्ट कर दो अपना निबंध। भाई अपना ऐसे लिखना स्टार्ट कर दो, टीचर वाले बाद में पागल हो जाए, लेकिन एटलीस्ट कुछ नहीं से तो कुछ मार्क्स तो वो देगी ही देगी आपको, क्योंकि आपने जितना चिट्ठी राम कहानी लिखी है, पूरा पोथी पतरा लिखा है, तो कुछ तो उस पर आपको मिल ही जाएगा। Always switch your thoughts to the things you know.
दिमाग कहाँ चल रहा है? उन चीज़ों पे जो आपको नहीं आती। यहाँ बोल रहे हैं स्विच करो, यानी अपने दिमाग को घुमाओ उन चीज़ों पे जो आपको आती है। ये मत सोचो कि मुझे क्या नहीं आता। एग्जाम का जो टाइम है वो अब आ चुका है, अब वो सोचने का टाइम नहीं कि आपको क्या आता है, वो पढ़ने का टाइम गया। अब वो सोचो कि क्या आता है और इसको मैं माइंड में रिवाइज करूं और इसको मैं अच्छे से लिखूं। This will help you to feel prepared. और इससे क्या होगा, आपको फील होगा कि आप प्रिपेयर्ड हो, बिल्कुल आपकी पूरी तैयारी करी हुई एग्जाम की, और आप कॉन्फिडेंट फील करोगे, घबराओगे नहीं। ओके, तो घबराना नहीं है। नेक्स्ट, बी कॉन्फिडेंट। जो भी आता है, जितना भी आता है, कॉन्फिडेंट रहो। कुछ बच्चों को सब कुछ आता है लेकिन फिर भी ऐसे टेंशन करते जाते हैं, मुझे कुछ नहीं आ रहा, मैं फेल हो जाऊंगी, मुझे कुछ नहीं आता। अरे भाई क्यों नहीं आता, इतने दिन से क्या किया आपने, पढ़ाई करी है ना तो आता है, आता कैसे नहीं है। तो कॉन्फिडेंट रहो, अपने अंदर कॉन्फिडेंस रखो कि मुझे सब कुछ आता है, मैं अच्छा कर सकती हूँ, मेरा एग्जाम बहुत अच्छा जाएगा। Exam morning routine should be filled with having confidence. जब आप सुबह उठो, एग्जाम का जो कॉन्फिडेंस लेवल है, लिखने का जो एग्जाम का कॉन्फिडेंस लेवल है, वो एग्जाम वाले दिन सुबह आंख खुलते से ही स्टार्ट हो जाना चाहिए। यानी ऐसा नहीं कि आप नींद में से उठ रहे हो और टेंशन के साथ उठ रहे हो कि अरे यार मेरा एग्जाम है, कैसे करूं, मैं तो पागल हो जाऊंगी। क्यों पागल हो जाऊंगी भाई? बी कॉन्फिडेंट। शुरू से ही आपका day should be filled with confidence. मुझे सब आता है, बहुत बढ़िया जाएगा। Walk with your back straight. कुछ लोग इतने अंडर कॉन्फिडेंट हो जाते हैं कि बिल्कुल इस तरीके से चलने लगते हैं और इससे उनका पूरा मोराल डाउन हो जाता है। Walk with your back straight always, क्योंकि अगर आप आपकी बैक स्ट्रेट है तो आप कॉन्फिडेंट फील करते हो। Your chin high, keep your chin high. ऐसे नहीं कि बिल्कुल you are feeling drowsy, under confident. आपके चेहरे पे और जो आपका बॉडी जो आपकी बात करती है वो एग्जाम भी फिर आपका वैसे ही जाएगा। योर फेस रेजोल्यूट, अपने फेस के एक्सप्रेशन आप रेजोल्यूट रखिए, यानी डिटर्मिन्ड रखिए कि दृढ़ता रखिए अपने चेहरे पे कि नहीं मुझे सब आता है, मेरा एग्जाम बहुत बढ़िया जाएगा। कॉन्फिडेंट होने को बोला है, लेकिन ओवर कॉन्फिडेंट होने को नहीं बोला है कि भाई सब कुछ आता है, मैं तो भले चक दे फटे बहुत बढ़िया करूंगा और एग्जाम में क्या आ रहा है 100 में से 20 नंबर, वाह भाई वाह, दोस्त बोलेंगे इतना नाच रहा था भाई। तो don't be over confident, don't boast about yourself, but be confident. Walk with your back straight, chin high and with your facial expressions resolute कि मुझे सब आता है, मैं अच्छे से कर लूंगा, टेंशन नहीं, जो आता है जितना आता है बढ़िया है, मैं कर लूंगा। दिस एक्चुअली वर्क्स. और ट्रस्ट मी, अगर आपने लाइफ में कभी इस चीज़ को ट्राई नहीं किया है तो ज़रूर करिए, बिकॉज दिस एक्चुअली वर्क्स, ये काम आता है। कई मतलब चीज़ें जो हाफ ऑफ द प्रॉब्लम और जो आपका टेंशन या जो आप में स्ट्रेस डेवलप हो रहा है एग्जाम की वजह से, वो सिर्फ ये फील करने से कि मैं कॉन्फिडेंट हूँ, मुझे सब आता है, आधी दिक्कतें वहीं सॉल्व हो जाती हैं। Okay, Next step, read over your notes one last time. अब exam day morning routine में अगर आप नाश्ता खाना जितना इंपॉर्टेंट है उतना एक बार अपने नोट्स को रिवाइज करना भी उतना ही इंपॉर्टेंट है। ओके, तो जो आपके नोट्स आपने पहले से बना रखे हैं पढ़ाई के टाइम पे, उसको एक लास्ट टाइम आप रीड ओवर करो, यानी एक ब्रश अप कर लो, फटाफट फटाफट नज़र मार लो, स्कैनिंग कर लो पूरी कि हाँ क्या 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 टॉपिक है, क्या कोई इंपॉर्टेंट फ्रेज है तो अपने माइंड में मैं रख लूँ और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से एक बार इसको रिवाइज कर ले। Okay, scanning your notes will help you to remember important bits. अगर आपने पहले से नोट्स प्रिपेयर करके रखे हैं तो एग्जाम डे जिस दिन आपका एग्जाम है मॉर्निंग में आप उसको रिवाइज करना आपके लिए और जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उसको रिवाइज करना आपके लिए बहुत ईजी रहेगा। पूरी बुक आपने अगर सुबह सुबह खोल दी कि आओ मैं तो ये पूरी बुक पढ़ लूँगा सुबह के आधे घंटे में, मैं तो बिल्कुल भगवान बन जाऊँगा, एग्जाम के आधे घंटे पहले ही पूरा पढ़ लूँगा, सब दिमाग में घुसा लूँगा एक ही टाइम पे, तो I am sorry, this is a very bad idea. इससे तो आपकी फेल, जो आपका फेलियर है वो निश्चित है, I am sure about it. अगर आपने पहले से पढ़ा है, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स या क्वेश्चन आंसर्स के नोट्स बनाए हैं, तो उसको आप स्कैन करो सुबह सुबह, फटाफट फटाफट रिवाइज कर लो ताकि आपके माइंड में इंपॉर्टेंट चीज़ें बैठ जाएं। But for this you should have pre made notes. पर इसके लिए प्री मेड नोट्स यानी पहले से नोट्स बनाए होना बहुत इंपॉर्टेंट है। नोट्स ही नहीं बनाए आपने तो चले हैं बड़े आए सुबह सुबह रिवाइज करने, तो बाबा ऐसा नहीं होगा कि सुबह सुबह पूरी इतनी मोटी किताब लेके बैठे हो कि चलो पढ़ लेता हूँ। नहीं, नोट्स बनाने इंपॉर्टेंट है और बनाए होंगे तभी रिवाइज कर पाओगे। Reading the entire book in the morning is not a good idea. पूरी बुक उठा के पढ़ने बैठे हो तो आप दो चार पेज से ज़्यादा पढ़ ही नहीं पाओगे। Okay, rely only on your previously made and studied notes in the morning. Rely यानी किस चीज़ पे आप डिपेंडेंट रहिए मॉर्निंग टाइम में, एग्जाम जिस दिन हो, सिर्फ जो पहले से बनाए गए आपके नोट्स हैं या पहले से जिन नोट्स से आपने पढ़ाई करी हुई है, सिर्फ उन्हीं पे रिलाई करो मॉर्निंग में। कोई नई चीज़ मत उठाओ कि फ्रेंड को देखा अरे तू ये पढ़ रहा है, ला बता बता मैं पढ़ूँ। उसकी अपनी टेक्निक है, उसने अपने नोट्स बनाए अपना पढ़ा है, आपने अपनी पढ़ाई करी अपने नोट्स बनाए अपना पढ़ो ना, क्योंकि आप उन नोट्स से फेमिलियर हो, कंफर्टेबल हो और आप फटाफट उसी को कवर कर पाओगे सुबह के हाफ एन आवर में। पावर रिविजन, ये एक तरीके का आपका पावर रिविजन होता है जिसमें आप फटाफट फटाफट फिल इन द ब्लैंक्स देख लेते हो, फटाफट वर्ड मीनिंग देख लिए, क्वेश्चन आंसर्स देख लिए, कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा तो एक बार रीड कर लिया कि क्या है इसमें, कोई इंपॉर्टेंट चीज़ है, इंपॉर्टेंट डायग्राम या उसके लेबलिंग्स है वो माइंड में रख ली कि हाँ ठीक है इसका लेबल यहाँ है, इसका लेबल यहाँ, ठीक है ये मैथ्स का फॉर्मूला है, ठीक है इसको मैं माइंड में रख लूँगा, सॉल्व मैं वहाँ जाके खुद कर लूँगा। तो ये एक तरीके का पावर रिविजन होता है। नई बुक आप पूरी पूरी उठा रहे हो कि सुबह सुबह पढ़ेंगे तो आई एम सॉरी, ये साल भर की बुक है, एंड में सिर्फ नोट्स पढ़े जाते हैं, किताब नहीं पढ़ी जाती है।
Next, surround yourself with optimistic people. Surround यानी आपके आसपास एग्जाम वाले दिन सुबह उठने से लेके जब तक आपका एग्जाम खत्म नहीं हो रहा, आपके आसपास सिर्फ ऑप्टिमिस्टिक लोग ही होने चाहिए। What do you mean by optimistic? Optimistic means positive people. Life में कुछ लोग बहुत पॉजिटिव होते हैं और कुछ लोग बहुत negative. Optimistic means positive people, pessimistic means negative people. अगर आप पॉजिटिव लोगों के आसपास रहते हैं तो आप में, आपके अंदर भी वो पॉजिटिविटी आ जाती है, आप भी वैसा उन लोगों जैसा cheerful, happy and confident feel करते हैं। अगर आप नेगेटिव लोगों के आसपास रहते हैं तो वो नेगेटिविटी आप तक भी आती है, आप बहुत सैड फील करने लगोगे, टेंस्ड फील करोगे, डिप्रेस्ड फील करने लगोगे, स्ट्रेस होने लगेगा आपको। तो मेक श्योर करोगे सुबह उठने से लेके स्कूल जाने तक, वैन में जाने तक, बस में जाने तक, कहीं तक भी आप पहुंचो, you should be surrounded with optimistic, that means positive people. Few people say that they are going to fail and end up getting good grades. Stay away from such kind of people. कुछ फ्रेंड्स नहीं होते, वो आ जाते हैं और बोलते हैं भाई मैं तो फेल हो रहा हूँ आज, भाई मेरे को तो जीरो मिलेंगे, भाई मेरे तो माइनस में मार्क्स आ जाएंगे। भाई साहब आप दूर रहिए इन लोगों से, क्योंकि ये वो लोग हैं जो फुल पढ़ के आते हैं, फुल मतलब बोल देते हैं कि भैया हम तो फेल हो रहे हैं, मार्क्स जीरो, मैं तो क्लास रिपीट कर लूँगा, और they end up getting very good marks. तो आप ऐसे लोगों से बिल्कुल दूर रहिए, क्योंकि ये बहुत नेगेटिव काइंड ऑफ पीपल हैं। ये कभी पॉजिटिव बात या अच्छी बात नहीं करेंगे। ये नहीं बोलेंगे भाई हो गया है, तैयारी हो गई है, पास हो जाएंगे या अच्छे मार्क्स निकाल लेंगे, तू भी निकाल लेगा मैं भी निकाल लूँगा, वो कभी नहीं बोलेंगे। तो इस तरीके लोग के लोगों से आप दूर रहिए, क्योंकि उनकी नेगेटिविटी आप तक हंड्रेड परसेंट ट्रांसफर होके आएगी। The sole purpose of such people is to make others feel incapable. इस तरीके के नेगेटिव लोगों का सोल पर्पस, एकमात्र उनका जो पर्पस है वो यही है कि वो आपको इनकेपेबल फील करवाएं कि आप किसी चीज़ के करने के केपेबल ही नहीं हो। भाई मैं तो फेल हो रहा हूँ, मेरा कुछ नहीं हो रहा है, तुझसे नहीं हो रहा, छोड़ दे, तू भी रहने दे यार, दोनों सब, दोनों भाई भाई साथ फेल होएंगे। और देखते पता चलता है रिजल्ट के बाद एक भाई के तो एट्टीज़ में मार्क्स आ रहे हैं, दूसरा भाई फेल ही हो रहा है, है ना। तो दिल पे उस टाइम धक्का खाने से बेटर है कि इस तरीके के नेगेटिव फ्रेंड्स एंड नेगेटिव लोगों से एग्जाम टाइम में, स्पेशली जिस दिन एग्जाम हो उस दिन तो दूर ही रहो। हाँ भाई तेरे जीरो आने दे, मैं तो बढ़िया पढ़ूंगा, मेरे तो अच्छे मार्क्स आएंगे, तू हो जा फेल, मैं नहीं फेल हो रहा भाई, मेरे को तो घर पे जूते पड़ेंगे। यस, तो ये होता है। तो इसीलिए इस तरीके के लोगों से दूर रहिए। Always remember God before your exam in the morning, this fills your morning with positivity. अब एकमात्र जो चीज पॉजिटिविटी से भरी हुई है वो है गॉड।
जब आप घर से निकलते तो मम्मी बोलती है ना दही शक्कर खा के जा, या मम्मी बोलती है हाथ जोड़ के जाओ भगवान पे, या प्रेयर करके जाओ। तो ये क्यों बोलती है हमारी मम्मियाँ? ताकि हमारा दिन पॉजिटिव और अच्छा रहे और हम अपने आप में पॉजिटिव और गुड फील करें। अब मैं ये नहीं बोल रही आप लोगों से कि एग्जाम के दिन बिल्कुल पूजा पाठ घंटे बजाना स्टार्ट कर दो, जागरण करने बैठ जाओ, भगवान मुझे पास करा दे, भगवान मैं एक लाख रुपए के लड्डू चढ़ाऊंगा। ये भगवान से बार्गेनिंग नहीं चलेगी। लेकिन जब आपने पूरी पढ़ाई कर ली हुई है, आप मॉर्निंग में उठ रहे हो, बढ़िया अपना ब्रेकफास्ट कर रहे हो, रिवाइज कर रहे हो और घर से निकलते वक्त भगवान पे हाथ जोड़ के जा रहे हो, या फाइव मिनट्स का मेडिटेशन या टेन फिफ्टीन मिनट्स अगर आप टाइम निकाल पा रहे हो, टेन मिनट्स भी योगा करके टेक डीप ब्रेथ्स और भगवान को उसमें आप याद कर रहे हो, तो that is a very good idea, क्योंकि आपकी मॉर्निंग पूरी पॉजिटिविटी से भर देगी। And morning is the first part of your entire day. तो मॉर्निंग अगर पॉजिटिविटी से फिल्ड अप रहेगी तो the entire day will be filled up with positivity. So always remember God in the form of ten minutes yoga या in the five, in the form of five ten minutes meditation. ठीक है। What is your next step? Give yourself a pep talk. What is a pep talk? वो बोल रहे हैं खुद से पेप टॉक करो। पेप टॉक का मतलब ये होता है कि अपने से ऐसी बातें करो जो आप अपने आप को इनकरेज फील कराओ, अपने आप को मोटिवेटेड फील कराओ कि अरे भाई तू कर सकता है। खुद से बोलते हैं तू कर सकता है, अरे तू करेगा, तू कैसे पास नहीं होगा। तो हम ये खुद से बात कर रहे हैं और पेप टॉक कर रहे हैं ताकि हम कॉन्फिडेंट और मोटिवेटेड फील करें। तो positive self talk will make you feel in control. कभी कभी आप इतने स्ट्रेस्ड हो जाते हो, इतने पैनिक होते हो कि आपको समझ ही नहीं आता कि मैं कैसे करूं। कुछ बच्चों को मैंने एग्जाम में देखा है लिखते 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 पेन छूट रहे हैं हाथ से, पेंसिल फिसल जा रही है, हाथों में पूरी स्वेटिंग, पसीना आ जा रहा है, इतना स्ट्रेस हो रहे हैं, बार बार पसीना पोंछ रहे हैं, बार बार they are taking deep breaths. ये क्यों होता है? जब आप बहुत पैनिक फील करते हो और बहुत ज़्यादा स्ट्रेस आता है आपके अंदर। तो अगर आप अपने आप से सेल्फ टॉक करोगे, खुद से बात करोगे, तो इससे आप अपने आप को खुद को कंट्रोल में रख सकते हो कि नहीं, शांत हो जा, ठीक हो जाएगा सब, अच्छा होगा। And trust me this works. तो आपको खुद से बोलना है आई एम द बेस्ट, मैं बेस्ट हूँ और मैं अपना एग्जाम में हंड्रेड परसेंट दूंगा। आई कैन डू इट, मैं कर सकता हूँ ये क्वेश्चन, मुझे आता है, बस दो मिनट मुझे सोचना है कि मैंने कहाँ पढ़ा था और इससे रिलेटेड मुझे कुछ आता है तो मैं लिखूंगा। आई कैन डू इट, तू कर सकता है। I am going to ace it, मैं इसको एस कर दूंगा, यानी मैं ये पूरा सक्सेसफुली कंप्लीट कर दूंगा। तो इस तरीके से अपने आप से जब आप बात करते हैं, मिरर में देख के बोलेंगे ऑल द बेस्ट, तुम अच्छा करने वाली हो आज, तो all these things will help you somewhere in your exam. तो मॉर्निंग फुल पॉजिटिविटी से होनी चाहिए, फुल ऑफ पेप टॉक से, दस पाँच मिनट का yoga, meditation and good breakfast is very important.
Now here are some dos and आगे के कुछ स्लाइड्स में हम डोंट्स पढ़ेंगे and these are few tips for my students. अब मैं आपको कुछ टिप्स दूंगी। अभी मैंने सेवन स्टेप्स में आपको ये तो बता दिया कि एग्जाम वाले दिन आपका मॉर्निंग रूटीन क्या होना चाहिए और आपको क्या करना चाहिए। टाइम पे पहुंचना चाहिए, जल्दी उठना चाहिए, आपको अच्छे से ब्रेकफास्ट लेना चाहिए, आपको अपने आप से पेप टॉक करनी चाहिए, you have to take good, you have to surround yourself with positive people, yes all these things. सुबह सुबह फटाफट रिविजन जल्दी से कर लो। अब कुछ चीज़ें हैं डूज, यानी ये चीज़ें आपको करनी चाहिए एग्जाम वाले दिन या एग्जाम से एक दिन पहले। तो देखते हैं क्या है। Choose your study environment carefully. अगर आप एग्जाम के एक दिन पहले बैठे हो या पढ़ने बैठे हो कभी भी, तो अपना पढ़ाई करने का जो एनवायरनमेंट है, जिस जगह आप पढ़ने बैठे हो उसको सही ढंग से चूज करो। कुछ लोग टीवी चालू कर देते हैं और आराम से पढ़ते हैं, ऐसे पढ़ाई नहीं होती। टीवी चालू करके आप पढ़ नहीं सकते, या तो आप टीवी देख सकते हो या जो पढ़ाई करो उसको अपने दिमाग में डाल सकते हो। कुछ लोग गाने बजाते बजाते पढ़ने पढ़ाई करते हैं। मुझे मतलब इफ़ यू आस्क मी, आप या तो गाना सुन सकते हो या पढ़ सकते हो, कोई एक चीज़ हो सकती है। तो जब आप पढ़ रहे हो तो आप सिर्फ पढ़ो, उसी पे कॉन्सेंट्रेट करो। किसी ऐसी छत पे बैठ जाओ आराम से। अगर आप धूप है तो धूप में ऑब्वियसली नहीं बैठ सकते, बट अर्ली मॉर्निंग छः सात बजे का टाइम है, छत पे आराम से बैठ जाओ, आराम से वहाँ पे बैठो, take good glass of milk, take good beans या किनोवा साथ खाने के लिए ले लो, एप्पल ले लो, खाते खाते पढ़ो। इस तरीके से आप कर सकते हो। रेगुलेट योर स्टडी टाइम, किस टाइम पर आपको पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, ये रेगुलेट करो, यानी इस पर को चेक करो, उस पर ध्यान दो। चौबीस घंटे कोई भी नहीं पढ़ सकता, इसमें से बीस घंटे भी पढ़ोगे तो एक्स्ट्रा थक जाओगे। तो आप ऐसा टाइम मैनेज करो कि आप अच्छे से पढ़ भी लो। अपने लिए भाई हाफ एन आवर टीवी देखने के लिए टाइम निकाल दिया, हाफ एन आवर मोबाइल चलाने के लिए भी टाइम निकाल दिया, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन पढ़ाई का जो टाइम है उस वक्त सिर्फ पढ़ाई करो। क्रिएट अ स्टडी प्लान, एक प्रॉपर प्लान बनाओ, एक प्रॉपर टाइम टेबल बनाओ कि ओके आज मुझे इतना चैप्टर ख़त्म करना है, या आज मुझे इस चैप्टर का ये पोर्शन ख़त्म करना ही है, आज मुझे इन तीनों का रिविजन करना ही है, and then stick to this plan. ऐसा नहीं कि टाइम टेबल बना दिया और आप उसको फॉलो ही नहीं कर पा रहे। Yes, review for fifteen minutes at the end of each day. हर दिन आपने आज पूरे दिन में क्या पढ़ा, रात को सोने से पहले फिफ्टीन मिनट्स का रिव्यू करो, यानी पूरा चेक करो कि आज मैंने क्या-क्या पढ़ा, जो मैंने टाइम टेबल बनाया था उस हिसाब से मैं चली हूँ कि नहीं चली हूँ, जितना मैंने टाइम टेबल में लिखा था कि आज मंडे को मुझे इतना पोर्शन कवर, कवर करना है अपनी पढ़ाई का, क्या मैंने उतना किया है कि नहीं किया है। अगर नहीं किया है तो रात को सोने से पहले कैसे भी वो कंप्लीट करके सो, लेकिन stick to your time table. Time table से डेविएट मत हो।
Bring everything for the exam you need. अब आपको पता है कल मेरा एग्जाम है, तो हर चीज़ पहले से ला के रख दो। आपका पेंसिल बॉक्स जिसमें पेन वगैरह सब अच्छे से अरेंज्ड हो, आपका आईडी कार्ड, कोई हॉल टिकट है तो वो, अगर आप स्पेक्स लगाते हो तो आप देख लो कि एक स्पेक्स मैंने पहने हुए हैं, एक एक्स्ट्रा मेरे पास होना चाहिए कि बाई चांस अगर एंड मोमेंट पर टूट जाए या गिर जाए कहीं तो मेरे पास एक इमरजेंसी में एक्स्ट्रा स्पेक्स यानी मेरे चश्मे हैं। सो ऑल दीज थिंग्स जो एग्जाम के लिए ज़रूरी है उसको पहले से लाके एक दिन पहले रात में ही अरेंज करके रख लो, तो अगले दिन सुबह टेंशन नहीं होगी आपको, हड़बड़ाहट नहीं होगी कि मैं क्या करूँ कैसे करूँ, आपका बैग रेडी रहेगा। Read the whole paper before writing anything. जब एग्जाम में आपको पेपर मिलता है तो ऐसा नहीं कि भाई पेपर मिला और लिखना स्टार्ट कर दिया, नहीं, आपको फाइव मिनट्स टेन मिनट्स पूरा पेपर रीड करने के लिए भी मिलता है, ये मैं आपको बता दूं। तो आप उस दस मिनट का पूरा फ़ायदा उठाइए और पूरा पेपर अच्छे से रीड करिए कि क्या है पेपर में। इससे आपको एक टेक्निक मिल जाएगी कि मुझे कौन सा सेक्शन पहले करना है, कौन सा बाद में, या यहाँ मुझे ज़्यादा टाइम लगने वाला है या यहाँ मुझे सिर्फ टेन मिनट्स लगने वाले हैं। तो आप पूरा प्लान कर लेते हो कि पेपर किस तरीके से आपको ख़त्म करना है। Look at the marking scheme. अब जब आपको टेन मिनट्स पेपर पढ़ने को मिलेगा तो उसी टेन मिनट्स में आपको मार्किंग स्कीम भी देखनी है कि कौन से क्वेश्चन के कितने मार्क्स हैं। किसी क्वेश्चन में थ्री मार्क्स मिलते हैं आपको उसका आंसर लिखने पे, अनसीन पैसेज के टेन मार्क्स होते हैं, लेटर एट मार्क्स का होता है, जो शॉर्ट आंसर्स होते हैं वो टू टू मार्क्स के होते हैं। तो मेक श्योर कि जो हैवी क्वेश्चंस जो है, जो उसमें बड़े मार्क्स कैरी कर रहे हैं, आठ नंबर का क्वेश्चन या दस नंबर का क्वेश्चन, उसे पहले अटेम्प्ट करो, बाद में छोटी छोटी चीज़ें करो। Make sure if you are running out of time don't panic. अगर आप एग्जाम लिख रहे हो, आपने टाइम अच्छे से मैनेज किया लेकिन फिर भी पेपर बहुत लेंदी है, टाइम देख रहे हो अरे लास्ट फिफ्टीन मिनट्स लेफ्ट, पंद्रह मिनट बचे बस, तो घबराओ मत। I know ये इमोशन कंट्रोल करना बहुत डिफिकल्ट है कि आपका पूरा पेपर बचा है, देख रहे हो पंद्रह मिनट बचे, लेकिन फिर भी मैं आपको कह रही हूँ कि पैनिक मत करो, क्योंकि अगर जहाँ आपने घबराहट स्टार्ट करी अपने अंदर, पेन फिसलेगा आपके हाथ से, स्वेटिंग होने लगेगी, पानी की प्यास बार बार लगेगी, आते आते भूल जाओगे मैंने क्या याद किया था, मैंने क्या पढ़ा था, जो चीज़ याद है वो भी भूल जाओगे। तो अपने आप को कंट्रोल करने की कोशिश करो और ये कोशिश करो कि इस पंद्रह मिनट में मैं चाहूँ तो सब खत्म कर सकता हूँ पूरा पेपर, चाहूँ तो मैक्सिमम ज़्यादा से ज़्यादा ख़त्म कर सकता हूँ, पूरा नहीं तो मैक्सिमम तो कर ही सकता हूँ। तो एटलीस्ट जितना करूँगा उसमें अपना टाइम नहीं वेस्ट करूँगा, ओके। और घबराहट में जो आती हुई चीज़ें उसको भूलूंगा नहीं।
Ask the invigilator if left in doubt. अगर आपको पेपर पढ़ के कोई डाउट आ रहा है तो भाई आप इन्विजिलेटर से वो डाउट पूछ सकते हो। इन्विजिलेटर यानी जो टीचर वहाँ खड़ी हुई है आपके साथ राउंड पे है क्लास में, उससे आप पूछ सकते हो अपने डाउट के बारे में कि मैम ये क्या लिखा है। आप सिर्फ डाउट पूछ सकते हैं भाई साहब कि ये क्या लिखा है मैम, तो वो आपको पढ़ के बता देंगी। या कोई चीज़ ओवर राइटिंग करी हुई है या कहीं पे मार्क्स नहीं गिवन है किसी क्वेश्चन में, तो आप पूछ सकते हो। आप डायरेक्ट आंसर नहीं पूछ सकते उनसे, वो बोलेंगे भैया जाइए अपने घर, अपने घर जाके पेपर लिखिए, ओपन बुक पेपर दीजिए, मैं नहीं बताऊंगी आंसर। तो आंसर मत पूछने लगना टीचर से, सिर्फ अगर कोई डाउट है तो ही पूछो। Divide and rule. Attempt the easy questions in the first 40 minutes and then try your hand at the difficult questions. एक ये भी टेक्निक है जो कुछ बच्चे फॉलो कर सकते हैं, डिवाइड एंड रूल। जैसे डिवाइड एंड रूल, अंग्रेज़ों ने हिंदू और मुस्लिम्स को डिवाइड करके रूल किया था ना, राज किया था। आप भी पूरे पेपर को डिवाइड कर दो टाइम में कि इतना सेक्शन मुझे 40 मिनट्स में कंप्लीट करना है, ये 10 मिनट्स में ही कर लूँगी ये वाला पोर्शन, ये करने के लिए मुझे 35 मिनट्स चाहिए। तो आप डिवाइड करो, रूल करो, यानी अच्छे से पेपर अपना अटेम्प्ट करो। इजी इजी क्वेश्चन पहले कर लो फटाफट, और जो वो और वो 40 मिनट्स में ही निपटा देना इजी वाले, और जो डिफिकल्ट क्वेश्चंस हैं उसको एंड में आ, करना। And then try your hand on the difficult question. तो लास्ट लास्ट में जो डिफिकल्ट क्वेश्चंस बचे कर लेना, क्योंकि 40 मिनट्स में अपना पूरा पेपर खत्म कर दिया। अब आपके पास पूरे पूरे 2 घंटे बचे हुए हैं या 2.5 घंटे बचे हुए हैं आपके पास, या वन एंड हाफ आवर, जितना भी टाइम बचा हुआ है उसमें आप अपने पूरे डिफिकल्ट वाले कंप्लीट कर लो। तो एक टेक्निक है कि डिफिकल्ट वाले पहले कर दो, लास्ट में इजी इजी करो, और एक टेक्निक है कि इजी इजी पहले कर लो, लास्ट में डिफिकल्ट वाले करो। आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको क्या कंफर्टेबल लगता है और कितनी कौन सी टेक्निक यूज करके आपका पेपर जल्दी हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। डोंट्स, अब तक हमने ये सारी चीज़ें पढ़ी कि कौन सी चीज़ें आपको करनी चाहिए एग्जाम के एक दिन पहले या जिस दिन एग्जाम है उस दिन। अब कुछ चीज़ें which you are not suppose to do, यानी ये चीज़ें आपको नहीं करनी है एग्जाम के एक दिन पहले या एग्जाम के दिन पर। देखते हैं क्या है don'ts. Okay, avoid social media. अब आप अपना आधे से ज़्यादा टाइम जो है वो सोशल मीडिया पे ही वेस्ट करते हैं। Twitter, Instagram, Facebook, WhatsApp, Snapchat, इन सब चीज़ों पे आप अपना टाइम वेस्ट करते हैं और वो टाइम जिसमें आपको पढ़ाई करनी चाहिए वो आप उस, उस टाइम को वेस्ट करते हैं। और मोबाइल चला चला के, लैपटॉप चला चला के सर दुखने लगता है, आंखें थक जाती हैं, फिर आती है आपको नींद और लगती है भूख, तो भाई पढ़ाई का टाइम तो गया ना। तो प्लीज़ जब तक एग्जाम है सोशल मीडिया को थोड़ा सा अवॉइड करो। मैं ये नहीं कहती कि बिल्कुल अपना मोबाइल उठाओ ही मत, पर दिन में 10 मिनट देख लिया, 15 मिनट देख लिया, more than enough.
Do not ask your friends how much you have finished studying. अब हमारी एक बड़ी गंदी आदत है, फ़ोन लगाती, भाई कितना पढ़ लिया, भाई इतना हो गया तेरा, भाई मेरा तो कुछ नहीं हुआ। तो इससे क्या होता है कि जब आप ये अपने फ्रेंड्स को पूछते हो कि तुमने कितना ख़त्म कर लिया अपना पढ़ाई, तो सामने वाले ने अगर ज़्यादा पढ़ लिया होगा तो आप क्या करोगे, जल्दी जल्दी पढ़ने की कोशिश करोगे ताकि आप उस तक पहुंच जाओ। इससे क्या होगा, बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें मिस होंगी क्योंकि आपके माइंड में सिर्फ एक ही चीज़ रहेगी, मुझे तो उतना पढ़ के ख़त्म करना है जितना मेरे फ्रेंड ने किया है। अगर आपके फ्रेंड ने बोला मैंने सिर्फ एक ही चैप्टर किया है और आप पांच चैप्टर कर चुके हो, तो आप बोलोगे अरे मेरे फ्रेंड ने तो भी एक ही किया है, मैंने पांच कर लिए, रुक जाता हूँ जब तक मेरा फ्रेंड धीरे धीरे करे, तो आपकी स्पीड कम कर दोगे। यस, तो इसीलिए किसी से पूछो ही मत। आपको पता है एग्जाम का सिलेबस क्या है, आपको पता है किस दिन एग्जाम है, और आपको एग्जाम के एक दिन पहले तक अपना पूरा सिलेबस कंप्लीट भी करना है और रिवाइज भी करके रखना है। तो आप उस हिसाब से अपनी टेक्निक यूज़ करो, दोस्तों के भरोसे मत बैठो। Do not change और refer new books at the last moment. जो बुक आप रेफर कर रहे हो, रेफरेंस बुक यूज़ कर रहे हो आप, वही यूज़ करो। लास्ट मोमेंट पे एक दिन पहले या आधे घंटे पहले आपके फ्रेंड की कोई दूसरी रेफरेंस बुक है, उसको पढ़ के कंफ्यूज मत हो। अगर वो पढ़ा ना तो बेटा पूरा खिचड़ी बन जाएगा दिमाग में। सिर्फ और सिर्फ एक एनसीईआरटी और एक रेफरेंस बुक जो भी आप यूज़ कर रहे हो आर मोर देन इनफ किसी भी पेपर को सॉल्व करने के लिए। तो एक एनसीईआरटी ज़रूर पढ़िए और दूसरा एक रेफरेंस बुक, और वही रेफरेंस बुक हमेशा यूज़ करो। एंड मोमेंट पर उसको बदलो मत फ्रेंड्स को देख के, कंफ्यूज हो जाओगे। नेवर प्रोक्रास्टिनेट। अब कुछ बच्चों की बहुत गंदी आदत होती है कि वो प्रोक्रास्टिनेट करते हैं, यानी देख रहे हैं अभी कि अभी छः दिन पड़े हैं एग्जाम स्टार्ट होने में, हम्म आज थोड़ी पिक्चर देख लेता हूँ, के जी एफ आई है, के जी एफ दिखाता हूँ, कल से पढ़ूंगा। अरे आज, आज क्या करूँ, बस्सी का शो है यार, बस्सी का शो देख लेता हूँ, कल चले जाऊँगा। अरे के एफ सी खुल गया है भाई यहाँ पे, चलो कुछ खा के आ जाता हूँ, कल से पढ़ लूँगा। तो वो लोग डीले करते हैं, चलो आज नहीं कल पढ़ लूँगा, चलो अब कल आ गई, चलो आज नहीं फिर और कल पढ़ लूँगा, चलो चार घंटे बाद पढ़ाई हम स्टार्ट करेंगे। तो जो लोग प्रोक्रास्टिनेट करते हैं, यानी अपने पढ़ाई को डिले करते जाते हैं कि चलो कल, चलो परसों, चलो नरसों, वो लोग कभी लाइफ में सक्सेसफुल नहीं होते। कटु सत्य, कड़वा सच है ये। वो लोग कभी लाइफ में सक्सेसफुल नहीं होंगे जो प्रोक्रास्टिनेट करते रहेंगे। तो प्रोक्रास्टिनेट मत करिए, आज करे सो आज कर, कल कर ले सो कल, पल में परलय होएगी, बहुरी करेगो कब। सो आज की पढ़ाई आज कंप्लीट करो, कल पे मत निर्भर रहिए। Okay, do not procrastinate. You are unique, do not get influenced by the strategies your friends are using. हर इंसान यूनिक है, अपने आप में एक बेस्ट पर्सन है। उन स्ट्रैटेजीज को मत, उन स्ट्रैटेजीज से मत इन्फ्लुएंस हो, मत प्रभावित हो जो आपके फ्रेंड्स, आपके दोस्त यूज कर रहे हैं।
हो सकता है कि आपके फ्रेंड की आदत होगी कि वो गाने सुनते सुनते पढ़ाई कर ले, आप ये उसकी स्ट्रैटेजी है, वो कर सकता है और बढ़िया कर रहा है, उसको उसके अच्छे रिजल्ट्स मिल रहे हैं। ज़रूरी नहीं कि आप भी गाने देखते देखते या मोबाइल चलाते चलाते पढ़ाई करें। ये चीज़ उसके लिए वर्क करिए, पर आपके लिए स्ट्रैटेजी इज नॉट वर्किंग, आपके दिमाग में घुसी नहीं रही पढ़ाई। आपको सुकून से शांति से बैठ के पढ़ने की आदत है, तो आप इसी स्ट्रैटेजी पे रहिए, अपने दोस्तों की स्ट्रैटेजीज और उनकी आदतों से प्रभावित या इन्फ्लुएंस मत होइए। Do not change your time table set for self study. जो भी सेल्फ स्टडी करने के लिए आपने टाइम टेबल बनाया है कि इतने दिन में मैं इतना पोर्शन या पढ़ाई कवर करूंगी या करूंगा, या इतने घंटे में मुझे इतना चैप्टर कवर करना है, उसको बार-बार चेंज मत करिए। जो आप चेंज करेंगे बार-बार तो आप ही प्रॉब्लम में आएंगे, क्योंकि एंड में आपका ही सिलेबस कंप्लीट नहीं होगा। टाइम टेबल बनाया ही इसलिए जाता है कि इसको चेंज नहीं करेंगे, कुछ भी कैसे भी जो हमने डिसाइड किया है उसको कंप्लीट करके ही रहेंगे। Okay, so do not change your time table जो भी आपने सेल्फ स्टडी के लिए सेट किया हुआ है। Do not start anything new at the last moment. वही चीज़ जो अभी मैंने थोड़ी देर पहले बोली थी कि लास्ट मोमेंट में एग्जाम के 10 मिनट पहले या 15 मिनट पहले कोई नई चीज़ या कोई नया टॉपिक मत स्टार्ट करिए। जितना आता है उस पर कॉन्फिडेंट रहिए और उसी को दिमाग में रिवाइज करिए। Do not rely only, rely only on diagrams, study the text thoroughly. अब कुछ हमारे महान बच्चे क्या कर लेते हैं, जैसे बायो वायो में क्या करते हैं, डायग्राम पढ़ लेते हैं कि ये डायग्राम है, ये इसकी लेबलिंग है, और उसी पर रिलाई करते हैं, उसी पर डिपेंडेंट रहते हैं, और टेक्स्ट यानी कि जो रिटर्न पोर्शन है उसको पढ़ते ही नहीं है। ऐसा नहीं करना है। डायग्राम इक्वली इंपॉर्टेंट है, मैं मानती हूँ, लेकिन टेक्स्ट पढ़ना उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जब आप लिखी हुई चीज़ को पढ़ते हैं तो आपको लैंग्वेज मिलती है, अच्छी वोकेबलरी के वर्ड्स मिलते हैं, जिससे आंसर फ्रेम होता है। आपने सिर्फ डायग्राम पढ़ लिया और माइंड में रख लिया, उससे आप लिख नहीं सकते। लिख भी लिया तो आपको फुल मार्क्स नहीं मिलेंगे, क्योंकि आपका कमांड ही नहीं है राइटिंग स्किल्स पे। तो आपकी writing skills good thoroughly read करोगे जब आप टेक्स्ट को, तो उससे बढ़ेंगी आपकी राइटिंग स्किल्स। तो पढ़ना भी अच्छे से है टेक्स्ट को, और जो डायग्राम्स है उनको भी अच्छे से करना है, एक चीज पर रिलाय नहीं करना। Avoid junk food, it may make you sick. अब बच्चे क्या करते हैं भाई, एक ही जगह घंटों घंटों पढ़ते हैं एग्जाम टाइम में, तो क्या करें, भूख लगी है, चलो भाई स्विगी एक पास्ता ले आना, चलो भाई आ, और क्या क्या आते हैं आपके खाने पीने के, आ, जो जिनसे आप मंगवाते हैं, आ, फलाना होटल भाई ये लेके आना, चलो फलानी जगह ये लेके आ जाओ। तो भाई पिज़्ज़ा खा रहे हैं, मोमोज खा रहे हैं, बर्गर खा रहे हैं, all these junk food can make you sick. आपकी तबीयत खराब हो सकती है, फूड पॉइजनिंग हो सकता है, वॉमिटिंग हो सकती है, पेट खराब हो सकता है, जिससे आप अगर आपकी तबीयत खराब हुई तो पढ़ाई का टाइम क्या होगा, कट होगा, पड़े रहोगे बीमार बिस्तर में, कब पढ़ोगे?
यस और नो? तो इसीलिए ये सब चीज़ें सिर्फ एग्जाम टाइम में अवॉइड करो। अगर खा भी रहे हो तो सिर्फ टेस्ट पर्पज़ के लिए आप खाइए, नहीं तो ये आपकी तबीयत बहुत ख़राब कर सकते हैं। और हो सकता है कभी-कभी तो बच्चों की तबीयत ख़राब हो जाती है, उनको एग्जाम मिस करना पड़ता है, फूड पॉइजनिंग हो गई, बच्चा एग्जाम देने नहीं आया, छुट्टी है बच्चे की, नहीं आया, it happens. So do not do such kind of things, do not hurt yourself. कभी कभी जो बच्चे बहुत तेज़ बाइक चलाते हैं, खेलने कूदने चले जाते हैं, भाई लग जाती है, फ्रैक्चर हो गया, फिर फ्रैक्चर की हालत में जा रहे हैं एग्जाम देने के लिए, तो ऐसी चीज़ें मत करो जिससे आपको चोट लग जाए। यस और नो? क्योंकि सिर्फ चोट लगना नहीं होता ना, डॉक्टर के पास जाना, दर्द हो रहा है, पढ़ाई का टाइम पूरा कट गया आपका। तो मेक श्योर कि you save your self, बचा के चलो अपने आप को। Do not over stress yourself. अब एक चीज़ जिससे लोग अपने आप को बिल्कुल पागल कर देते हैं वो है स्ट्रेस। इतनी टेंशन कर लेंगे, इतने नाखून खा लेंगे कि बिल्कुल उंगलियां खा जाएंगे अपनी। क्यों स्ट्रेस करना भाई? कोशिश करो कभी थोड़ा अच्छा म्यूजिक सुन लो दस मिनट बैठ के, दस पाँच मिनट मेडिटेट कर लो। किसी एक कुछ एक हर फ्रेंड ग्रुप में ना एक हिलारियस फ्रेंड, एक जोकर दोस्त ज़रूर होता है। दस एक मिनट अपने उस फ्रेंड से बात कर लो, वो आपको थोड़ा हंसा देगा, तो आपको अच्छा लगने लगेगा। यस, तो स्ट्रेस से अपने आप को ही नुकसान पहुंचाओगे। कोशिश करो कुछ रेमेडीज फॉलो करने की जिससे आपका स्ट्रेस घटे, और रेमेडीज वही हैं जो मैंने अभी आपको बताई। खाओ पियो बट not junk food. दस मिनट म्यूजिक सुन लिया, पाँच मिनट मोबाइल चला लिया, ऐसे करके दस पाँच मिनट आप कर सकते हो, तो इससे स्ट्रेस भी नहीं होगा। और जो बच्चे एंड मोमेंट पे पढ़ाई स्टार्ट करेंगे उनका स्ट्रेस होना वाजबी है, बनता है उनका स्ट्रेस होना। एक दिन पहले पढ़ोगे तो स्ट्रेस तो होगा ही ना। पहले से टाइम टेबल सेट करो, पढ़ाई करो, टाइम ज़्यादा वेस्ट नहीं करो सोशल मीडिया पे, तो क्यों नहीं होगा। एंड मोमेंट पे तो आप कॉन्फिडेंट तभी रहोगे ना जब मेरे को सब आता है, आता ही नहीं तो स्ट्रेस होगा। तो टाइम पे पढ़ाई स्टार्ट करोगे तो स्ट्रेस नहीं होगा। A sound sleep for six to seven hours is enough. बहुत सारे लोग एग्जाम के एक दिन पहले पढ़ना स्टार्ट करते हैं और पूरी रात जगते हैं, सुबह तक पढ़ते हैं, उनका सर फटने लगता है, नहाते भी नहीं है, बिना खाए पिए भगते हैं एग्जाम देने के लिए, पूरा टाइम एग्जाम लिखते हैं। तो ऐसे बच्चों का दिमाग काम नहीं करता, उनकी पूरी एनर्जी चली गई रात भर में जब उन्होंने पढ़ा, जब उन्होंने सुबह खाना नहीं खाया, उनकी एनर्जी चली गई। तो अपना कोर्स और सिलेबस टाइम पे ख़त्म करो, एक दिन पहले रिवाइज करो, बढ़िया सिक्स सेवन आवर्स के लिए अच्छे से सो, साउंड स्लीप यानी भरपूर छः सात घंटे की नींद करो, तो आप जब उठेंगे तो आप बहुत फ्रेश फील करेंगे और आपको अच्छा लगेगा। यस, तो ये सारी चीज़ें आपको करनी है और ये सारी चीज़ें कुछ जो है आपको फॉलो करनी है। नहीं करोगे तो स्ट्रेस में होएगे। ये जो गर्ल दिख रही है ना, जो नाखून खा रही है, इसके जैसे हो जाओगे, बता रही हूँ मैं। Okay, So all the best for exams. Tension लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो थी वो मैंने आपको बता दी, क्या करना है क्या नहीं करना है। टेंशन लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। एग्जाम का जो फियर है, जो डर है, उसको शू अवे कर दो कि शू चले जा। क्यों? क्योंकि मैंने पूरा पढ़ लिया है, मैं टाइम से उठा, मैं वेन्यू पर टाइम से पहुंच जाऊंगा, मैं सुबह ब्रेकफास्ट अच्छे से खा के जाऊंगा, अपना हॉल टिकट, स्पेक्स, मतलब जो आपका सब स्टेशनरी की चीज़ें सब अच्छे से आप रख लेंगे, ओके। और अवॉइड करो कैफीन या कॉफ़ी पीना, इससे थोड़ा सा माइंड आपका आ, बोलते हैं ना, मतलब थोड़ा सा कैफीन अगर ज़्यादा ले लो तो आ, नींद नहीं आती, आंखें बार बार खुली रहती, तो इससे नींद नहीं कर पाओगे। तो ये सारी चीज़ें आप अवॉइड करिए। बाकी आपको टाइम पे पढ़ाई स्टार्ट करिए और एंड में रिविजन अच्छे से किया है, कॉन्फिडेंस रखा है खुद पे, तो सब कुछ अच्छा जाएगा। Okay, so all the best for exam and with this we come to this end of this session. I hope आप हमारी सारी वीडियोस जो हैं यूट्यूब पर देख सकते हैं, वहाँ ना मिले तो वेबसाइट पर जाइए which is magnet brains dot com, क्योंकि Magnet Brains आपके घर तक लाता है free of cost education and provide करता है आपको quality education. So do not forget to like, subscribe and share our YouTube channel. तब तक के लिए bye bye and take care.